Hello guys, welcome to PSA. आज की क्लास बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आज से बेसिकली एक नया सीरीज़ हम स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें IDIOMS को हम लर्न कराने वाले हैं, ठीक है। Basically per day ten to fifteen idioms हम डिस्कस करेंगे। इजी टिप्स किस तरीके से आप IDIOMS को याद कर सकते हैं उस तरीके से हम समझाने की कोशिश करेंगे, ताकि जितने भी हम hundred to one fifty idioms A to Z discuss करने वाले हैं वो आपको याद रहें। और इसमें एक और हेल्पफुल पॉइंट हम ये रखे हुए हैं कि जो भी टिपिकल वर्ड्स हैं हम उसकी मीनिंग भी आपको कोशिश करेंगे बताते चलो, तो आपको वोकैब सेक्शन प्लस IDIOMS का सेक्शन भी कवर अप होते हुए चलेगा, ठीक है। तो without wasting a time let's start with this idioms today. तो सबसे पहला जो इडियम सामने दिख रहा है वो है a wild goose chase. A wild goose chase, ठीक। इसका मीनिंग होता है बेटा फर्टाइल एफर्ट, ठीक। अ वाइल्ड गूस चेज, देखो अब इसको किस तरीके से याद कर सकते हैं। चेज मतलब किसी चीज़ के पीछे दौड़ना, ठीक, किसी चीज़ के पीछे हम दौड़ रहे हैं तो उसको हमने बोल दिया फर्टाइल एफर्ट। दौड़ते दौड़ते आपका काम नहीं बन पाया तो वो एफर्ट बेकार हो गया, इस तरीके से याद कर सकते हैं फर्टाइल एफर्ट, ठीक। वाइल्ड गूस चेज, वही कोई वाइल्ड गूस के पीछे आप दौड़ रहे हो तो एफर्ट आपकी बेकार हो गई, तो इसका मीनिंग भी यही होता है कि फर्टाइल एफर्ट। दूसरा है अ ब्रोकन रीड। अब इसको इस तरीके से आ सकते हैं, रीड को आप रीढ़ की हड्डी जैसे होती है, ठीक, मान लीजिए वो टूटी है किसी की, तो वो किसी के काम का नहीं है, वो किसी भरोसेमंद बंदा नहीं रहा, तो a broken reed is basically unreliable, जिस पे आप रिलाई नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि उसकी ऑलरेडी रीढ़ की हड्डी टूटी हुई है तो उस पर आप क्या रिलाई करोगे। तो सेकेंड वाला हो गया unreliable. Third is a mare's nest, ठीक। नेस्ट सबको पता है क्या होता है, घोंसला। मेयर मतलब जो हॉर्स का फीमेल होता है, ठीक, वो छोड़ दीजिए, नेस्ट पे ध्यान रखते हैं। तो जब भी ये मेयर्स नेस्ट आएगा तो नेस्ट क्या चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ होती है, इंटरेस्टिंग चीज़ है, बहुत कितने अच्छे से किसी ने उसको बनाया, मतलब जो भी चिड़िया वगैरह है घोंसला, उसको इतने अच्छे से बनाती है, बट उसकी वैल्यू कुछ नहीं है हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके पॉइंट ऑफ व्यू से तो उसका घर है, बट हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से उसकी वैल्यू नहीं। तो इसकी मीनिंग क्या हो जाएगी, discovery that seems interesting but is found to have no value, ठीक है बेटा, ये थर्ड वाला हो गया। अब फोर्थ देखिए, a gratuitous insult and uncalled for insult. Gratuitous का मीनिंग क्या होता है? ग्रेट्यूटस मीनिंग जो चीज़ बिना किसी अच्छे रीज़न की करी जाती है, ठीक। तो मतलब कोई बुरा इंसल्ट कर दिया इसलिए, तो उसकी मीनिंग हो गई एन अनकॉल्ड फॉर इंसल्ट, मतलब आपकी इंसल्ट हुई बिना किसी रीज़न के, an uncalled for insult. Wet blanket, गीली चादर है, किसी काम की है, आप ओढ़ोगे आपको ठंड लगेगी और लगेगी, तो मतलब एक तरीके से देखा जाए उसको इस तरीके से रिलेट कर सकते हैं हम लोग, गीली ब्लैंकेट हमने ओढ़ी तो वो हमको एक तो ठंड लग रही थी और ठंड लगना लगी, मतलब डिस्करेज कर रही है, और उसमें हमको करेज नहीं फील होगा और डिस्करेज करेगा, अरे यार क्या ओढ़ लिया हमने। तो वन हु डिस्करेजेस, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, one who discourages. Red rag to a bull, red, red rag ये तो आसान है, certain to make a particular person very angry, वो बुल मत, बुल को आप जब रेड कलर का कोई वो दिखाओगे कपड़ा वगैरह तो वो और गुस्सा आता है, ठीक, तो वायलेंट हो जाना, ये वहाँ से क्लियर हो गया। Bottle neck an impediment, an impediment, ठीक। अब बॉटल नेक जो मतलब बॉटल है वो देखा जाए बहुत पतली होती है, ठीक। नॉर्मल बॉटल की बात करें, अब आजकल जो latest bottle H two H two वाली नहीं, नॉर्मल बॉटल नेक बहुत पतली होती है। तो इम्पेडिमेंट की मीनिंग क्या होती है, जो इसका मतलब दिया हुआ है हिंड्रेंस, ऑब्स्टिकल, ठीक। अगर आप बॉटल में कोई चीज़ डालोगे तो वो बॉटल नेक प्रॉब्लम करेगा ना, क्योंकि पतला है। तो यहाँ से मीनिंग क्या हो गई, वो चीज़ जो हिंड्रेंस कर रही है, तो इसका मतलब हो गया एन इम्पेडिमेंट, ठीक। एट्थ है ये अ बोन ऑफ कंटेंशन, हड्डी से याद रखेंगे, हड्डी है ये किस लिए प्रॉब्लम कर गई, लड़ाई के लिए, ठीक है। अब जैसे इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं कि मान लीजिए दो डॉग्स थे, उनके बीच में एक बोन रीज़न बन गई, तो क्या रीज़न बनेगी भैया, लड़ाई का रीज़न बनेगी, अ कॉज ऑफ क्वारल, ठीक है। अ रोलिंग स्टोन, एक रोलिंग स्टोन है, one who can not stick any place, मतलब अब ऊपर से एक पत्थर नीचे चलता चला आ रहा है तो ऑब्वियस सी बात है वो रुकने वाला नहीं है भैया, ठीक है, रुकेगा नहीं रुकेगा, तो one who can not stick to any place. A dog in the manger, dog in the manger, इसका आंसर है a person who is selfishly stops other people from using और enjoying something which he और she can not use. Manger की मीनिंग तो सबसे पहले समझ लीजिए। मैंजर मतलब होता है बेटा कोई एक घर है, मतलब जैसे मान लीजिए कोई लकड़ी का एक छोटा सा घर, उसमें भूसे वूसे का बना हुआ है, शायद इसको इस तरीके से बोला जाता है डॉग इन मैंजर। अब इसको याद कैसे करें, a person who selfishly stops other people from using और एंजॉइंग समथिंग, इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं कि एक डॉग है, ठीक। अब ऑब्वियस सी बात है डॉग है किसी का मैनेजर से आप मैनेजर से याद कर सकते हैं, डॉग किसी के मैनेजर का डॉग है तो ऑब्वियस सी बात है वो दूसरों को रोकेगा कोई भी काम करने से, एंजॉय करने से। इस तरीके से याद कर सकते हैं। Person selfishly stops other people from using enjoying something which he और she can not use. अब डॉग तो कुछ यूज़ कर नहीं सकता, तो भैया वो आप जा रहे हो कहीं यूज़ कुछ करने चाह सोच रहे हो तो वो उसमें रोकेगा, हेल्प वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, a dog in the manger, ठीक। नेक्स्ट बढ़ते हैं बच्चा, इलेवेंथ है एन एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड। ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है, ये वाला बहुत ज़्यादा आता है। एन एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड आसान भी है, याद भी हो जाएगा। अ कॉज ऑफ एनिमिटी, एनिमिटी मतलब दुश्मन, ठीक। एन एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, इसको किस तरीके से याद कर सकते हैं, सेब की वजह से लड़ाई हो जा रही है, ठीक, एक सेब की वजह से लड़ाई हो गई, एन एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड। इसके बाद आता है an uphill task. An uphill task मतलब ऊपर जा रहे हैं, अपहिल मतलब ऊपर जाना। अब किसी पहाड़ पे जब चढ़ोगे तो मुश्किल होगा ना, तो वेरी हार्ड, ठीक है, very hard work. A hard nut to crack, बहुत, इसमें खुद ही लिख दिया कि बहुत ज़्यादा नट है, बहुत ज़्यादा हार्ड है तोड़ने में, तो ये क्या हो, work almost impossible. All in all complete master. All in all क्या है, कंप्लीट मास्टर किसी भी चीज़ का। ये भी आसान है, ऑल इन ऑल हर चीज़ में, ये तो हम लोग बोलते हैं कि ऑल इन ऑल मैं बहुत अच्छा हूँ, तो मैं हर चीज़ का कंप्लीट मास्टर हूँ, all in all. All and sundry, ये कैसे आ सकता है, every one without distinction. All तो एवरी वन हो गया, ठीक, ऑल तो एवरी वन हो गया, एंड सन्ड्री भी लिखा हुआ था, एंड सन्ड्री मतलब ऑल भी हैं और सड़े लोग भी, इस तरीके से जो सड़े लोग हैं, मतलब एवरी वन विदाउट डिस्टिंक्शन, कोई डिस्टिंक्शन नहीं, सारे इंसान जानवर सब, एवरी वन विदाउट डिस्टिंक्शन, वो ऑल एंड सन्ड्री में आ जाएगा, ठीक है। तो 15 IDIOMS बच्चा आज हम लोगों ने डिस्कस किए, ठीक। कोशिश करी अच्छे से समझाने की, जो चीज़ ना समझ में आई हो उसको आप अपनी तरफ से भी, अपने दिमाग से भी कुछ कोशिश कर सकते हैं याद करने की, हमने अपने लेवल से समझाने की कोशिश करी है। नेक्स्ट 15 और कोशिश करेंगे कि और ईजी वे में हम आपको समझा पाएँ, ठीक है। होप आज का ये आपको IDIOMS वाला लेक्चर अच्छा लगा होगा। इसकी नेक्स्ट, अ, जो वी-, अ, वीडियो होगा वो हम अभी जल्दी अपलोड कर देंगे, तो जल्दी जल्दी ये 15 15 करके करीब 100 टू 150 हम IDIOMS कवर अप करेंगे, ठीक है। Thank you guys, thanks for watching. Please like share and subscribe जरूर करिए हमारा चैनल, और इस लेक्चर को और फॉरवर्ड करें और शेयर करें लोगों को। Thank you guys.